हेलो दोस्तों, uttarakhand KI PATHSHALA में आपका स्वागत है। तो देखिए दोस्तों, लेकर आया हूँ uttarakhand gk test, जिसमें आज भी हम देखेंगे उत्तराखंड से संबंधित कुछ प्रश्न और विवरण सहित उनके आंसर। तो चलिए शुरू करते हैं आज का uttarakhand gk test. देखिए जो हमारा आज का पहला प्रश्न है वो है, किस चंद शासक को ताम्रपत्रों में महाराजा कुमार कहा गया है? अर्थात किस चंद शासक के लिए इस उपाधि का प्रयोग किया है जो जिस उपाधि का नाम है महाराजा कुमार। तो इन चार चंद राजाओं में से रुद्रचंद, त्रिमल चंद्र, लक्ष्मी चंद और भारती चंद, इन चार राजाओं में से किसके लिए महाराजा कुमार उपाधि का प्रयोग किया गया है? तो इसका सही आंसर आपको बताना है। तो इसका जो सही आंसर है वो है तिरुमल चंद। देखिए दोस्तों, तिरुमल चंद जो है उन्हीं के लिए जो शब्द का प्रयोग किया गया है महाराजा कुमार, उनके लिए किया गया है। और जो ताम्रपत्र है वो है गढ़युड़ा ताम्रपत्र। इस गढ़युड़ा, गढ़, गढ़युड़ा जो ताम्रपत्र है यहाँ पर इन्हें महाराजा कुमार कहा गया है। ठीक है, चलो आप देखते हैं कुछ और। अगर हम बात करें तिरुमल चंद की, तो तिरुमल चंद को आप जानते होंगे, लक्ष्मी चंद के बाद जब मतलब लक्ष्मी चंद के बहुत सारे पुत्र थे तो राज दरबार में बहुत ज़्यादा षड्यंत्र चल रहे थे, तो उन्हीं में से एक थे तिरुमल चंद। षड्यंत्र को देखकर तिरुमल चंद भाग के गढ़वाल आ गए थे और गढ़वाल के शासक श्याम शाह ने इनकी सहायता की थी गद्दी पर बैठने में। ठीक है, श्याम शाह इनको, श्याम शाह ने इनको गद्दी पर प्रतिष्ठा, प्रतिष्ठित किया था चंपावत की, सॉरी अल्मोड़ा की। लेकिन देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो इनसे पहले जो शासन कर रहे थे उनके जो नाम हम देखेंगे वो नाम थे, एक थे दिलीप चंद, आपने नाम सुना होगा, दिलीप चंद एक नाम था। दिलीप चंद इनके बाद शासक बने थे, लेकिन दरबार में षड्यंत्रकारियों ने इनकी हत्या कर दी थी। और षड्यंत्रकारी कौन थे, आपने ये नाम भी सुने होंगे। एक थे, एक था सुखराम कार्की, है ना, सुखराम कार्की, और दूसरा था विनायक भट्ट, विनायक भट्ट। इन दोनों ने यहाँ पर बहुत ज़्यादा षड्यंत्र रचे थे इस दरबार में इस समय। तो इन्होंने दिलीप चंद की हत्या करके विजय चंद को शासक बनाया था, लेकिन तिरुमल चंद ने श्याम शाह की सहायता से क्या किया कि जो ये दिलीप चंद के बाद विजय चंद शासक बना था, इसको हटा दिया और खुद शासक बन गया। और जब वो खुद शासक बना, इसने सबसे पहले इन दोनों की हत्या, इसकी सुखराम कार्की की हत्या कराई और विनायक भट्ट को अंधा करवा दिया ताकि षड्यंत्र न हो, और उन सभी लोगों को राजपदों से हटा दिया जो षड्यंत्रों में शामिल थे। और तो और जो खाना बनाने वाले छोटे पद वाले नौकर चाकर थे उनको भी हटा दिया गया जो भी सपोर्ट करते थे उस समय के षड्यंत्रों को। तो ये था तिरुमल चंद। अगला प्रश्न देखिए, कुमाऊं कमिश्नरी में किस वर्ष न्याय विभाग कमिश्नरी से पृथक हुआ? तो देखिए प्रश्न है कि न्याय विभाग को कब कुमाऊं के कमिश्नर से पृथक कर दिया गया? जब मतलब न्याय कुमाऊं के कमिश्नर के पास नहीं रहा, न्याय का विषय अब कमिश्नर के से ले लिया गया। क्योंकि इससे पहले क्या हुआ करता कि न्याय पूर्णतः कमिश्नर पर था, कमिश्नर ही कोर्ट थी। तो कब ये पृथक हुआ? तो इसका जो सही आंसर यहाँ पर है वो है नाइनटीन फोर्टीन, उन्नीस सौ चौदह। देखिए उन्नीस सौ चौदह में ये हुआ कि यहाँ पर कमिश्नर से सारे अधिकार ले लिए गए और एक मतलब हाई कोर्ट के अंतर्गत ये चीज़ चली गई। तो कभी यहाँ पर हम बात करें तो इससे पहले कुमाऊं का जो कमिश्नर होता था वो न्याय का सर्वे सर्वा होता था और ये व्यवस्था शुरू हुई थी 1894 में, ठीक है। 1894 का समय जो था उस समय से क्या हुआ था कि सारे के सारे न्याय के अधिकार कुमाऊं कमिश्नर को दे दिए गए थे और फांसी का अधिकार भी कुमाऊं कमिश्नर के पास था। और जो ये फांसी का अधिकार था इसको चैलेंज भी नहीं किया जा सकता था किसी अन्य कोर्ट में, ठीक है ना, हाई कोर्ट में नहीं चैलेंज किया जा सकता था। तो कुमाऊं का जो कमिश्नर था वही न्याय का सबसे बड़ा वो था, मतलब सबसे बड़ा न्यायाधीश हुआ करता था ब्रिटिश कुमाऊं का। और ये जो व्यवस्था ख़त्म हुई ये 1914 में ख़त्म हुई, लेकिन इस बीच क्या हुआ, इस बीच लगातार सेशन न्यायालयों का विकास हुआ, है ना। जज कोर्ट खुले, बहुत सारे जज कोर्ट खोले गए। तो जब ये कोर्ट खोले गए तो जब ये कोर्ट खुल गए तो इस उसके बाद इसके इसके पास से न्याय हटा दिया गया और जो ये कोर्ट थे इनको इलाहाबाद कोर्ट के अंतर्गत लाया गया। मतलब जब यहाँ पर कोर्ट स्वतंत्र कोर्टों का वो हुआ, निर्माण हुआ, तो इलाहाबाद कोर्ट के अंतर्गत ये कोर्टें काम करने लगी, ठीक है, इलाहाबाद हाई कोर्ट के अंतर्गत। तो ये थी न्याय व्यवस्था। अगला देखिए, इनमें से कौन सी फिल्म उत्तराखंड आंदोलन आंदोलन पर आधारित है? तो उत्तराखंड आंदोलन आप जानते हैं उन्नीस सौ चौरानवे के समय बहुत ज़्यादा उग्र रूप में चला, उसके बाद 2000 में उत्तराखंड बना। तो इस बीच जो भी उत्तराखंड आंदोलन हुआ उस आंदोलन पर बेस्ड ये फिल्म है। उस आंदोलन को दिखाया गया इस फिल्म में, फिल्म की दूसरी कहानी के साथ साथ मिक्स किया गया है उत्तराखंड आंदोलन को भी। तो इसकी इसका जो सही आंसर है वो है तेरी सौ। देखिए तेरी सौ जो फिल्म है वही उत्तराखंड आंदोलन पर आधारित है। अगर तेरी सौ की बात करें तो जो इसका रिलीज ईयर है जब ये आई थी तो वो था 2003, ठीक है, 2003 में ये आई और इसके निर्देशक जो थे वो थे अनुज जोशी। तो ये जो फिल्म थी ये उत्तराखंड आंदोलन पर आधारित थी, इसको भी आप याद रखें, ठीक है। और चलिए इस इस फिल्म में जो खास तौर से दिखाया गया है वो है क्या, जो मुजफ्फरनगर कांड है। उन्नीस सौ चौरानवे में एक कांड हुआ था, मुजफ्फरनगर कांड। आप सब जानते हैं मुजफ्फरनगर कांड के बारे में। तो जो मुजफ्फरनगर कांड हुआ है उसको भी इस फिल्म में दिखाया गया है। अगला प्रश्न, रवाई क्षेत्र को कब टिहरी रियासत में शामिल किया गया? रवाई क्षेत्र उत्तरकाशी में अब आता है, लेकिन पहले टिहरी रियासत का हिस्सा हुआ करता था। और टिहरी रियासत में भी इसे कब जोड़ा गया, तो इसका जो सही आंसर है वो आपको बताना है। तो रवाई क्षेत्र को टिहरी रियासत में जोड़ा गया था 1824 में, 1824 में। 1824 में रवाई रियासत को, मतलब सॉरी, रवाई को टिहरी रियासत में जोड़ा गया, रवाई क्षेत्र को। देखिए क्या हुआ था कि जो हमारे पहले राजा थे उत्तरवर्ती जो परमार काल था टिहरी का, उनका नाम था सुदर्शन शाह। सुदर्शन शाह और मतलब जो अंग्रेज़ थे इनको मतलब सुदर्शन शाह को ना और इनके वंशजों को अधिकार जो दिए थे वो दिए थे अंग्रेज़ों ने कब, मार्च 1820 में। मार्च 1820 में एक संधि अंग्रेज़ों और सुदर्शन शाह के बीच हुई थी, जबकि इनके वंशजों को भी टिहरी गढ़वाल पर अधिकार दिया गया था। इससे पहले इनके वंशजों का टिहरी गढ़वाल पर अधिकार नहीं था और अस्थायी रूप से राजवंश चल रहा था। लेकिन मार्च 1820 की जो संधि हुई इस संधि के अनुसार सुदर्शन शाह को मतलब वो और उसके वंशजों को टिहरी पर पूर्ण अधिकार दे दिया गया। और 1824 में जो मतलब ब्रिटिश गढ़वाल का यहाँ पर वो रहा शासन था लगभग लगभग, तो ब्रिटिश गढ़वाल ने रवाई को भी टिहरी रियासत में जोड़ दिया, ठीक है, 1824। अगला है, हमारी कविता के आखिर किसकी रचना है? तो एक पुस्तक है, रचना है हमारी कविता के आखिर। तो इन चार व्यक्तियों में से किसकी ये रचना है हमारी कविता के आखिर? लीलाधर जगूड़ी, गिरीश तिवारी, दुर्गाचरण काला या मंगलेश डबराल। तो इसका जो सही आंसर है हमारी कविता के आखिर जो रचना है वो है गिरीश तिवारी। देखिए गिरीश तिवारी जिन्हें हम जानते हैं गिरदा के नाम से, ये भी आपको याद रखना है। गिरीश तिवारी को हम किस नाम से जानते हैं? गिरीश तिवारी गिरदा। इन्हें जन कवि भी कहा जाता है, इन्हें जन कवि, क्योंकि ये हमेशा जन आंदोलनों से जन आंदोलनों से जुड़े रहे, जनता के लिए इन्होंने कार्य किया, हमेशा लीड किया जन आंदोलनों को, चाहे वो उत्तराखंड आंदोलन हो, चाहे कोई भी आंदोलन हो, किसान आंदोलन हो, छोटे मोटे जो भी आंदोलन हुए, हमेशा छोटे या बड़े इन्होंने सपोर्ट दिया जनता को और मतलब अपने क्या बोलते हैं आंदोलन के गीतों के लिए प्रसिद्ध रहे हैं। और इनकी जो प्रसिद्ध कुछ रचनाएँ हैं उनके बारे में अगर हम बात करें तो वो आपने सुनी होंगी, वो है नगाड़े खामोश हैं। नगाड़े खामोश हैं इनकी एक रचना है जो प्रसिद्ध है, है ना, नगाड़े खामोश हैं। दूसरी है आपने धनुष यज्ञ, इनकी एक और रचना है धनुष यज्ञ। और इसके बाद एक और है शिखरों के स्वर, है ना, शिखरों के स्वर। अब लीलाधर जगूड़ी की जो है वो है स्वर्णमुखी शिखरों पर, और इनकी है शिखरों के स्वर। यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है। इनकी है क्या, गिरीश तिवारी गिरदा की पुस्तक है शिखरों के स्वर, जबकि लीलाधर जगूड़ी की है स्वर्णमुखी शिखरों पर, ठीक है। अगला प्रश्न है, श्रीदेव सुमन का जन्म कब हुआ? तो देखिए महान उत्तराखंड टिहरी रियासत के लिए महान मतलब अपनी बलिदान दिया था इन्होंने, एक महान व्यक्तित्व है टिहरी रियासत के। तो इनका जन्म वर्ष क्या है? तो इनका जो जन्म वर्ष है वो है 1916। देखिए 1916 में इनका जन्म हुआ और तिथि थी 25 मई, ठीक है, 25 मई 1916। 1916 को इनका जन्म हुआ और जौल गांव आप जानते हैं टिहरी में ये उनका जन्म हुआ था। प्रसिद्ध हैं टिहरी रियासत के लिए, इन्होंने एक बहुत लंबा आंदोलन किया टिहरी रियासत को मतलब राजा के कुशासन से मुक्त कराने के लिए। और यहीं पर इनके मतलब इस इसी दौरान इनकी वो भी हो गई थी, इनकी इनका बलिदान भी हो गया था टिहरी रियासत को स्वतंत्र कराने के लिए। तो इनकी अगर बात करें तो इनका एक प्रसिद्ध कविता संग्रह है जो 1937 में आया था, वो कविता संग्रह था सुमन सौरभ, ठीक है, सुमन सौरभ। और जो इन्होंने टिहरी रियासत को राजा के कुशासन से मुक्त कराने के लिए जो टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना की थी वो की थी 23 जनवरी उन्नीस सौ उनचालीस। आप जानते हैं 23 जनवरी उन्नीस सौ उनचालीस को इन्होंने टिहरी राज्य टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना की थी।
है ना। तो वो की थी उन्नीस सौ उनचालीस में। और जो इनका आमरण अनशन रहा वो रहा तीन मई से, देखिए सॉरी हाँ तीन मई से पच्चीस जुलाई तक, तीन मई से पच्चीस जुलाई, पच्चीस जुलाई तक इन्होंने आंदोलन आमरण अनशन किया था, कुछ खाया पिया नहीं और इस चौरासी दिन के भूख हड़ताल के बाद इनकी मृत्यु हो गई। तो ये थे सूर्यदेव सुमन। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा नाम उत्तराखंड क्षेत्र हेतु प्रयुक्त नहीं हुआ है? इनमें से एक नाम ऐसा है जिसको कभी भी उत्तराखंड के क्षेत्र के लिए इतिहास में प्रयुक्त नहीं हुआ। बाकी तीन नाम इतिहास में कहीं ना कहीं उत्तराखंड के क्षेत्रों के लिए प्रयुक्त हुए हैं जिसने उस समय उत्तराखंड का प्रतिनिधित्व किया हो जिस क्षेत्र में। तो इसका जो सही आंसर यहाँ पर आपको बताना है, इलाव्रत, क्रियावली, अपरांत और असुरचूल। तो इसका जो सही आंसर है वो है असुरचूल। देखिए असुरचूल शब्द का प्रयोग उत्तराखंड के लिए नहीं हुआ है, जबकि इलाव्रत, गिरियावली या अपरांत का हुआ है। अपरांत का आपको पता होगा कालसी अभिलेख में हुआ है, ऐसे ही इलाव्रत भी हुआ है और गिरियावली भी युप्टे ने एक एंजियोग्राफी ऑफ इंडिया कुछ ऐसी पुस्तक है उसमें किया गया था गिरियावली। तो इलाव्रत भी कहीं ना कहीं मिला है। तो अन्य और नाम है जो उत्तराखंड के क्षेत्रों के लिए समय समय पर प्रयुक्त हुए हैं। हालांकि इनका मूल मैं आपको कभी और बताऊंगा कि कहाँ कहाँ पर प्रयुक्त हुए हैं, लेकिन हुए हैं। जैसे एक नाम प्रयुक्त हुआ है वो है सपादलक्ष, ये नाम भी उत्तराखंड के लिए प्रयुक्त हुआ है, सपादलक्ष, ठीक है ना। ब्रह्मपुर आपने सुना ही होगा, ब्रह्मपुर ये भी उत्तराखंड के लिए प्रयुक्त हुआ है। एक अन्य नाम है आपने सुना हो ना सुना हो, इस उसी नगर, ये भी उत्तराखंड के क्षेत्रों के लिए प्रयुक्त हुआ है। और एक आपने सुना होगा पर्वताकार। तो ये कुछ नाम है जो उत्तराखंड के क्षेत्रों के लिए प्रयुक्त हुए हैं समय समय पर। अगला प्रश्न है, गढ़वाल बीबी के नाम में H N B G U कब जोड़ा गया? मतलब जो हेमवती नंदन बहुगुणा है गढ़वाल यूनिवर्सिटी के आगे, वो कब जोड़ा गया? जो नाम है हेमवती नंदन बहुगुणा, तो इसका जो सही आंसर है वो है देखिए nineteen eighty nine, nineteen eighty nine में जोड़ा गया था तो हमारा हेमवती नंदन बहुगुणा इनके नाम गढ़वाल विश्वविद्यालय के नाम के आगे। अगर स्थापना की बात करें तो 1973 में कुमाऊं के साथ साथ इसकी भी स्थापना हुई गढ़वाल विश्वविद्यालय की। और ये जो विश्वविद्यालय था ये 2009 में 15 जनवरी 2009 में केंद्रीय विश्वविद्यालय बना, केंद्रीय विश्वविद्यालय बना 2009 में, ठीक है। और अगर इसके परिसर की बात करें तो तीन इसके परिसर हैं। एक परिसर है पौड़ी में, एक है श्रीनगर में जो है मुख्य परिसर, और तीसरा है टिहरी में। टिहरी में जो बादशाही हॉल है, बादशाही हॉल में इनका परिसर है स्वामी राम तीर्थ परिसर के नाम से, ठीक है। तो ये तीन कैंपस हैं हमारे H N B Garhwal university के। अगला प्रश्न है, हुडली गुफा किस ज़िले में स्थित है? तो एक गुफा है हुडली गुफा, शैल चित्रों के लिए प्रसिद्ध है, तो किस ज़िले में स्थित है? तो इसका जो सही आंसर यहाँ पर है अल्मोड़ा, चमोली, उत्तरकाशी, बागेश्वर में से। तो उत्तरकाशी में स्थित है हुडली नाम की गुफा, ठीक है। हुडली नाम की गुफा की प्रसिद्धि इसलिए है कि यहाँ पर नीले रंग के शैल चित्र मिले हैं, नीले रंग के, ठीक है। नीले रंग के शैल चित्र हमें यहाँ पर प्राप्त हुए हैं, इसलिए ये प्रसिद्ध है। अगर अन्य जगहों से जहाँ से हमें अलग अलग रंग रंगों के जो चित्र मिले हैं वो उनमें जो प्रसिद्ध है वो है एक तो लुएथाप, लुएथाप है अल्मोड़ा में, ठीक है। और यहाँ से हमें लाल रंग के शैल चित्र मिले हैं लुएथाप अल्मोड़ा में, इसीलिए इसका नाम लुएथाप है। लुए मतलब होता है खून, खून का रंग होता है लाल। अगला है किमनी गांव चमोली, ठीक है। तो किमनी गांव जो चमोली में है वहाँ से हमें सफ़ेद रंग के मिले हैं, सफ़ेद रंग के शैल चित्र। तो ये इस कुछ रंगों से प्रसिद्ध कुछ शैल चित्र हैं। तो ये था ये क्वेश्चन। और जो अंतिम प्रश्न है वो ये है कि गोपेश्वर त्रिशूल लेख में कितने नागवंशीय शासकों के नाम मिले हैं। तो गोपेश्वर में एक प्राचीन त्रिशूल है, चौथी सदी का या पाँचवीं सदी का है, क्लियर करके बताऊंगा आपको। तो वहाँ पर कुछ नागवंशीय शासकों के नाम अंकित हैं, तो कितने वो शासक हैं, तो इसका जो सही आंसर यहाँ पर है आपको वो है चार। यहाँ पर चार नागवंशीय शासकों के नाम हमें प्राप्त हुए हैं, ठीक है। गोपेश्वर में जो त्रिशूल लेख है गोपीनाथ मंदिर के परिसर में। और ये चार नागवंशीय शासक कौन हैं, तो इनमें से पहला जो नाम है वो है स्कंद नाग, ठीक है, स्कंद नाग। दूसरा जो नाम है वो है विभुनाग, हैं, विभुनाग। तीसरा है अंशुनाग, और अंशुनाग के बाद आता है गणपति नाग। ये गणपति नाग को ही गोपेश्वर मंदिर का निर्माता माना जाता है। तो स्कंद नाग, विभुनाग, अंशुनाग और गणपति नाग, इन चार नागवंशीय राजाओं के नाम हमें यहाँ पर मिले हैं। देखिए जो अशोक चल का आक्रमण हुआ था इस क्षेत्र पर, इसकी भी जानकारी भी देता है ये त्रिशूल लेख। तो ये थे हमारे आज के प्रश्न दोस्तों, जुड़े रहिए, धन्यवाद। हम ऐसे ही वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे।